नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन आपके अपने YouTube channel haldighati_classes में। और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आज हम चर्चा करेंगे ms_word। किसकी चर्चा करेंगे दोस्तों? हम ms_word की चर्चा करेंगे। कुछ प्रश्नों की प्रश्नोत्तरी मैं आपके लिए लाया हूं। इसी प्रकार टॉपिक वाइज आपको कंप्यूटर की टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो आइए ज़्यादा समय नष्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की टेस्ट सीरीज। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। पहला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या है? क्वेश्चन है हमारा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या है? Operating system, word processing program, Microsoft Windows या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान दीजिए, पहला ऑप्शन है operating system. Operating system computer, laptop, mobile आदि को चलाने के लिए बनाया जाने वाला प्रोग्राम होता है। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं कहलाएगा। लेकिन जो दूसरा ऑप्शन है आपका वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम, ये बिल्कुल सही आंसर है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एम एस ऑफिस का एक सॉफ्टवेयर या एक प्रोग्राम है जिसका प्रयोग नॉर्मली हम डॉक्यूमेंट बनाने, बुक्स वगैरह तैयार करने या दस्तावेज बनाने में करते हैं, इसलिए इसे क्या कहेंगे, वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है ms_word की विशेषता क्या है? यानी ms_word जो सॉफ्टवेयर है, जो प्रोग्राम है, उसकी क्या विशेषता है? पहला ऑप्शन है स्पेलिंग चेकिंग, यानी हम जो ms_word में कार्य करते हैं उसमें यदि कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है तो क्या वो उसकी स्पेलिंग को चेक कर सकता है। और दूसरा है ग्राफिक्स, यानी किसी भी डॉक्यूमेंट में कोई डायग्राम, कोई चित्र या किसी प्रकार के ग्राफिक्स से रिलेटेड हम काम करना चाहते हैं तो क्या ये काम ms_word में हो सकता है या ये दोनों इसमें होंगे। तो यहाँ राइट आंसर होगा दोनों। ms_word में एफ सेवन, एफ सेवन यानी फंक्शन कुंजी एफ सेवन को दबाकर हम स्पेलिंग चेकिंग का कार्य कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें ग्राफिक्स का कार्य भी किया जा सकता है। तो राइट आंसर होगा यहाँ पर सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ms_word को रन कमांड के द्वारा खोलने के लिए क्या टाइप करते हैं? यानी ms_word को शॉर्टकट मेथड द्वारा हमें यदि ओपन करना है, चलाना है, तो उसके लिए रन कमांड, रन कमांड जो होती है दोस्तों वो लैपटॉप या कंप्यूटर के लेफ्ट कॉर्नर पर स्टार्ट का बटन होता है, उसके जस्ट ऊपर होती है, और स्टार्ट का बटन नहीं होगा तो विंडोज का बटन आता है। तो रन कमांड में हम क्या लिखें जिससे कि ms_word खोला जा सके, तो उसका राइट आंसर होगा विन वर्ड। क्या लिखा जाता है इसमें दोस्तों?
विन वर्ड। और रन कमांड यदि विंडो में नहीं आ रही है तो उसके लिए शॉर्ट की होती है कि विंडोज जो की है, विंडो की जो होती है उसके साथ आपको क्या दबाना पड़ता है, आर. विंडो की प्लस are दबाने से रन कमांड खुल जाती है, जिसमें विन वर्ड शब्द लिखकर हम डायरेक्ट ms_word को खोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए, इसमें चित्र में भी मैं आपको दिखा सकता हूँ। ये देखिए, ये हमारा जो विंडो का सिंबल है, ये इसके जस्ट ऊपर ये रन कमांड है और इस रन कमांड में क्या लिखा जाएगा, विन वर्ड लिखा जाएगा। विन वर्ड लिखा जाएगा तो आपकी विंडो खुल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ms_word को ओपन करने पर स्क्रीन विंडोज पर कितनी स्क्रीन विंडोज पर दिखाई देती हैं? क्वेश्चन है, ms_word को जब आप ओपन करोगे तो कितनी स्क्रीन विंडोज पर दिखाई देंगी? तो ऑप्शन में जो उत्तर दिए गए हैं एक, दो, तीन और इनमें से कोई नहीं। तो यह राइट आंसर होगा दो, क्योंकि एक तो आपकी ms_word की विंडोज़ में दिखाई देगी और एक डेस्कटॉप की जो विंडो है वो भी आपको दिखाई देगी, यानी दो स्क्रीन आपको ms_word open करने पर दिखाई देती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ms_word में बनाई गई फाइल को किस नाम से जाना जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ms_word में जो फाइल बनाई जाएगी उसे हम किस नाम से जानेंगे? डॉक्यूमेंट नाम से जानेंगे। किस नाम से जानते हैं उसे? डॉक्यूमेंट। जब ये भी हम कह सकते हैं कि जब भी ms_word की हम कोई नई फाइल बनाते हैं तो उसका जो एक्सटेंशन आता है, उसका एक्सटेंशन यानी डिफ़ॉल्ट नेम। एक्सटेंशन तो ये बताता है कि फाइल कौन सी है, और डिफ़ॉल्ट नेम होता है कि जब आप पहली बार कोई ms_word की विंडो खोलोगे तो उसके अंतर्गत क्या नाम आएगा, तो वो नाम आएगा आपका डॉक्यूमेंट फर्स्ट। स्क्रीन पर टाइटल बार जो होती है, टाइटल बार सबसे ऊपर होगी और उसमें नाम लिखा हुआ आएगा डॉक्यूमेंट फर्स्ट, तो राइट आंसर होगा आपका डॉक्यूमेंट। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। पेज सेटअप कमांड की सहायता से किनको बदला जा सकता है? ms_word के अंतर्गत पेज सेटअप कमांड जो होती है उसके अंतर्गत किसको बदला जा सकता है? यहाँ पहला ऑप्शन है मार्जिन। मार्जिन का मतलब होता है कि ये जो पेज है, मान के चलिए इसमें जो आप डेटा लिखने का कार्य करोगे तो उसमें कितनी जगह छोड़नी है कि मुझे इतने एरिए में डेटा लिखना है, तो ये साइडों में जो जगह छोड़ी जाएगी ये कहलाएगा मार्जिन। मार्जिन चार प्रकार के होते हैं, टॉप यानी ऊपर का मार्जिन, बॉटम नीचे का बार, राइट और left. Paper size, paper size का मतलब जो इस पेज पर आप कर, काम कर रहे हो उसकी साइज क्या होगी। नॉर्मली पेपरों की साइज ए फोर या लेटर साइज होती है।
जो ms_word में आपको प्रयोग करनी होती है। कलर, पेज पर पे, पेज जो होगा उसका कलर कैसा होगा। पेपर स्रोत लेआउट, पेपर मतलब इस तरीके से आड़ा पेपर है या खड़ा पेपर है। खड़ा पेपर है तो पोर्ट्रेट कहलाता है, आड़ा पेपर है तो लैंडस्केप। तो यहाँ ऑप्शन आएगा ए और बी दोनों, ए और बी दोनों कार्य इसमें हो सकते हैं। नेक्स्ट है कार्य क्षेत्र का मापन। कार्य क्षेत्र को मापन के लिए किस बार का उपयोग किया जाता है? कहने का मतलब ये आपका पेज खुला ms_word में, अब इसमें आप जो काम कर रहे हो वो कहाँ पता चलेगा या कैसे पता चलेगा कि भाई आप इस एरिए में कार्य कर रहे हो। तो यहाँ चार ऑप्शन है आपके पास, ruler bar, menu bar, task bar और टाइटल बार। तो यहाँ राइट आंसर होगा रूलर बार। राइट आंसर क्या होगा? रूलर बार। मतलब ये पेज जो होता है इसके ऊपर की तरफ एक स्केलनुमा आकृति आपको दिखाई देती है साइडों में इस तरीके से, जिसमें इस तरीके से खाने होते हैं, तो उनके अकॉर्डिंग ही आप प्रिंटिंग एरिया या कार्य करने का काम करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ms_word। ms_word 2007 में फाइल को खोलने यानी ओपन करने, सेव करने एवं बंद करने से संबंधित कमांड खालिस्तान में होती है। बहुत अच्छा सवाल है। ms_word के अंतर्गत जब आप फाइलों को ओपन करना चाहते हो, सेव करना चाहते हो या बंद करना चाहते हो तो इसकी कमांड कहाँ होगी? होम, ऑफिस बटन, न्यू या इंसर्ट, ये चार ऑप्शन है। तो यहाँ राइट आंसर होगा ऑफिस बटन। राइट आंसर क्या है दोस्तों यहाँ? Office button. अब ऑफिस बटन क्या होता है उसको मैं आपको एक चित्र से दिखा सकता हूँ। देखिए ये ms_word की विंडो है और ये जो बटन आपको दिखाई दे रहा है ये बटन कौन सा बटन कहलाता है? Office button. इस पर क्लिक करने पर new, open, save, print, close, ये सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो ध्यान दे लेना, ऑफिस का बटन में आपको ms_word के अंतर्गत फाइल खोलने, बंद करने और सेव करने के ऑप्शन मिलेंगे। अगला है किस कमांड द्वारा डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने से पूर्व देख सकते हैं। प्रिंट करने से पूर्व देख सकते हैं यानी किसी डॉक्यूमेंट का हमें प्रिंट लेना है तो हम ये देखना चाहें कि भाई हमारा प्रिंटर, प्रिंट जो पेज होगा वो कैसा दिखाई देगा, कोई मैटर उसमें से मिस तो नहीं हो रहा, किस साइज के पेपर हम पर हम उसको निकालना चाह रहे हैं। तो यहाँ चार ऑप्शन है अपने पास, print, web page preview, print preview और सेंड टू। तो यहाँ राइट आंसर होगा सी ऑप्शन। राइट आंसर क्या होगा? C option. आपको बता देते हैं चित्र के माध्यम, डायग्राम के माध्यम से। ये देखिए ऑफिस बटन पर क्लिक करने पर ये हमारे ऑप्शन आए, new, open, save, save as, print, prepare, send, publish, close, सब आ रहे हैं। तो यहाँ जो प्रिंट है, प्रिंट पर क्लिक करने पर आपके यहाँ पर तीन ऑप्शन खुल रहे हैं, प्रिंट, क्विक प्रिंट और प्रिंट प्रीव्यू। प्रिंट प्रीव्यू इसके माध्यम से ही हम देख सकते हैं कि जो पेज हम प्रिंट करने जा रहे हैं उसमें किस तरीके की डाटा एंट्री होगी, किस तरीके से पेज दिखाई देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेलेक्ट लाइन को बोल्ड करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? सेलेक्टेड जो लाइन होती हैं उनको बोल्ड यानी गहरा करने की कुंजी क्या है? तो यहाँ राइट आंसर होगा कंट्रोल प्लस बी। बोल्ड करने के लिए हम कौन सी की का प्रयोग करते हैं? Control plus B. Next है, ये देखिए चित्र के माध्यम से ये जो अक्षर लिखे हुए हैं ये नॉर्मल यानी रेगुलर फॉन्ट में है। किसमें है? रेगुलर यानी गहरे नहीं है। और ये वाला जो हिस्सा है ये शब्द लिखा हुआ है किस फॉर्मेट में? बोल्ड में। तो बोल्ड करने के लिए हम कंट्रोल प्लस बी इस शॉर्ट की का के प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेलेक्टेड लाइन को अंडरलाइन करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? अंडरलाइन करने की शॉर्टकट कुंजी, तो अंडरलाइन यदि हमें करनी है तो उसके लिए हम कंट्रोल प्लस यू, कौन सा? कंट्रोल प्लस यू, यू से क्या शब्द बनेगा हमारा? अंडरलाइन। तो ध्यान दे लीजिए यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है, अंडरलाइन करने की शॉर्टकट कुंजी तो है कंट्रोल प्लस यू, लेकिन अगर आपको डबल अंडरलाइन करनी है तो उसके लिए आपको control plus shift plus U दबाना पड़ेगा। डबल अंडरलाइन के लिए control plus shift plus U और केवल अंडरलाइन करने के लिए कंट्रोल प्लस यू आपको दबाना होता है। और अंडरलाइन मैं आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से होगी, इस प्रकार से ये अंडरलाइन जो हो रही है, ये जो नीचे लाइन आ रही है ये अंडरलाइन कहलाएगी, जो किससे आ रही है? कंट्रोल प्लस यू से। और डबल अंडरलाइन करनी है तो कंट्रोल के साथ शिफ्ट और शिफ्ट के साथ यू दबाना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेलेक्ट, ओहो लो आ ही गया वो क्वेश्चन। सेलेक्टेड लाइन को डबल अंडरलाइन करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? अभी जस्ट मैंने पिछले प्रश्न में बताया, control plus shift plus U, control plus shift plus U, ये डबल अंडरलाइन करने के काम में आता है। नेक्स्ट है, एक रेफरेंस, एक रेफरेंस जो डॉक्यूमेंट के एक भाग की सूचना को दूसरे भाग में दिखाता है उसे क्या कहा जाता है? Hyperlink, cross reference, document linkage. तो उसे कहेंगे हम क्रॉस रेफरेंस। क्या कहेंगे? Cross reference. रेफरेंस का मतलब एक तरीके से सिफारिश शब्द से आप समझ सकते हो कि किसी की आप रेफरेंस ले रहे हो या सिफारिश कर रहे हो, तो एक व्यक्ति सिफारिश देता है और दूसरा उसको अमल में लाता है, तो इसे हम क्रॉस रेफरेंस बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेलेक्टेड लाइन को लेफ्ट अलाइनमेंट, लेफ्ट अलाइनमेंट करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो इसका सही आंसर है कंट्रोल प्लस एल। और लेफ्ट अलाइनमेंट का मतलब क्या होता है उसको मैं आपको एक चित्र के माध्यम से दर्श समझाता हूँ। ये देखिए, ये एक मैटर हमने एम एस डॉक्यूमेंट में क्या किया, कार्य किया। तो आप गौर करिए, लेफ्ट साइड में रेखा जो लाइनें हैं, पंक्तियाँ बिल्कुल एक सीधी रेखा में हैं, जबकि राइट साइड में आप देखिए पंक्तियाँ छोटी बड़ी हो रही हैं। तो ये कौन सा अलाइनमेंट कहलाएगा? लेफ्ट अलाइनमेंट। यानी लेफ्ट साइड से तो पंक्ति एक ही सीध में स्टार्ट होंगी, लेकिन राइट में छोटी बड़ी हो सकती हैं। तो ये कहलाएगा लेफ्ट अलाइनमेंट, जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एल।
नेक्स्ट है, पैराग्राफ या लाइन को सेंटर अलाइन करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? सेंटर अलाइन यानी मध्य में लाने के लिए या केंद्र में लाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो उसके लिए हमारी शॉर्टकट की होती है दोस्तों कंट्रोल प्लस ई। शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल प्लस ई। और इसको भी मैं आपको दिखा सकता हूँ कि किस प्रकार से सेंटर अलाइन होता है। तो देखिए, अभी पिछले ही सवाल में हमने इस चीज़ को देखा था। अब आप देखिए, लेफ्ट साइड ले लीजिए चाहे राइट साइड ले लीजिए, दोनों ही साइडों में पंक्ति जो है छोटी बड़ी हो रही है, यानी दोनों में से किसी भी तरफ एक सीध में नहीं आ रही है। तो ये अलाइनमेंट कहलाएगा हमारा सेंटर अलाइनमेंट। क्या कहलाएगा ये हमारा? Centre alignment. नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना ms_word 2010, ms_word 2010, ms_word का अपर वर्जन का पहला मेन्यू कौन सा है? पहला मेन्यू यानी जो टाइटल बार के जस्ट नीचे जो मेन्यू बार होती है उसमें पहला ऑप्शन क्या आएगा या पहला टैब क्या आएगा? तो वहाँ पर हमारा पहला मेन्यू होता है फाइल। पहला मेन्यू क्या होता है दोस्तों? फाइल होता है। और 2007 का जो वर्जन होता है उसमें वो चीज़ मिल रही है हमें किसमें? ऑफिस बटन में। तो मैं बता सकता हूँ आपको, देखिए इस चित्र के माध्यम से, ये देखिए पहला जो मेन्यू है यहाँ पर क्या आ रहा है? फाइल आ रहा है। यहाँ पर ऑफिस बटन नहीं आता है, फाइल है। फाइल के बाद home, insert page, home, insert page, layout, reference, ये आपको ms_word 2007 के वर्जन में भी मिल रहे थे, लेकिन 2010 के में डायरेक्ट आपको क्या दिया गया? फाइल नाम से बटन दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन, ms_word में सबसे नीचे जो स्क्रीन प्रदर्शित होती है उसे क्या कहा जाता है? सबसे नीचे जो स्क्रीन की जगह यहाँ बार आएगा, स्क्रीन की जगह क्या शब्द आएगा यहाँ? बार। कि सबसे नीचे जो बार प्रदर्शित होती है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे दोस्तों हम बोलते हैं स्टेटस बार। स्टेटस यानी वर्तमान स्थिति को बताना। तो स्टेटस बार जो होती है वो हमारी डॉक्यूमेंट पर वर्तमान समय में किए गए कार्य को दर्शाती है। और आपको दिखा देते हैं, ये वाली जो बार है, ये वाली जो बार है ये कहलाती है हमारी स्टेटस बार। एक तो ये पेज बताएगी कि किस पेज पे आप काम कर रहे हो, कितने वर्ड का काम कर चुके हो, उसमें कौन सी लैंग्वेज यूज कर रहे हो, और पेज को जूम इन और जूम आउट यदि करना चाहते हो तो ये सारी चीज़ें हमें स्टेटस बार में मिलेंगी। जो ms_word की विंडो खुलेगी उसमें नीचे ही नीचे मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन, ms_word में सबसे ऊपर दिखाई देने वाली, सबसे ऊपर दिखाई देने वाली बार को क्या कहा जाता है? तो उसे हम बोलते हैं दोस्तों टाइटल बार, जिसमें हमें फाइल का नाम मिल, मिलता है। और ms_word के अंदर डिफ़ॉल्ट जो टाइटल नेम मिलता है वो मिलता है डॉक्यूमेंट फर्स्ट। इसको भी मैं आपको चित्र के माध्यम से समझाने की चेष्टा करता रहा हूँ। देखिए, ये देखिए पिछले ही सवाल में आप देख लीजिए, ये वाला जो नाम आ रहा है डॉक्यूमेंट फर्स्ट सबसे ऊपर है, इसे हम बोलते हैं टाइटल बार। इसमें कॉर्नर पर तीन स्विच होते हैं, क्लोज का बटन, मैक्सिमाइज का बटन और मिनिमाइज का बटन, और ये आपके क्विक एक्सेस टूल बार या बटन कहलाते हैं। तो अगले सवाल पर चलते हैं। ऊपर ही ऊपर टाइटल बार और नीचे ही नीचे स्टेटस बार। अगला क्वेश्चन है फुट नोट और एंड नोट। फुट नोट और एंड नोट का उपयोग खालिस्तान के लिए किया जाता है। फुट नोट और एंड नोट का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? रेफरेंस के लिए, सूचना के लिए, लिस्ट के लिए या पॉइंट के लिए? तो यहाँ राइट आंसर आएगा आपका रेफरेंस। किसके लिए आएगा? रेफरेंस के लिए फुट नोट और एंड नोट का प्रयोग किया जाता है। फुट नोट दिखा देता हूँ मैं, देखिए अब यहाँ गौर करिए, ये एक मैंने पैराग्राफ लिखा, ये एक पैराग्राफ निकला लिखा है। इस पैराग्राफ में आप गौर करिए, थोड़ा मैं और बड़ी साइज करता हूँ। ये देखिए लास्ट में यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एक लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, दो लिखा हुआ है। तो ये कहलाते हैं फुट नोट और इनकी डिटेल पेज के नीचे नीचे दी जाती है कि ये जो मैटर लिया गया है वो कौन सी बुक से लिया गया है या आप किस बुक का रेफरेंस दे रहे हो कि इस बुक के इस पेज नंबर से ये डेटा आपने लिया है। तो ये फुट नोट और एंड नोट कहलाते हैं जो रेफरेंस को दर्शाते हैं। नेक्स्ट है खालिस्तान ग्राफिक आपकी सूचना आपकी सूचना और विचार का दृश्य प्रेजेंटेशन है। Word art, clip art, auto shape या स्मार्ट आर्ट। तो यहाँ राइट आंसर होगा दोस्तों स्मार्ट आर्ट। क्या होगा यहाँ right answer? Smart art. Next है सेलेक्टेड लाइन का राइट अलाइनमेंट करने की शॉर्टकट कुंजी, राइट अलाइनमेंट। तो ध्यान दीजिए लेफ्ट के लिए हम कर रहे थे कंट्रोल प्लस एल, किसके लिए? लेफ्ट अलाइनमेंट बनाने के लिए। तो उसी प्रकार राइट करने के लिए कंट्रोल के साथ हमें क्या दबाना पड़ेगा? आर दबाना पड़ेगा, यानी ऑप्शन नंबर ए। और इसको भी आपको चित्र के माध्यम से दर्शाते हैं, ये देखिए। अब इस मैटर में आप देखिए राइट साइड में पंक्ति एक सीध में है जबकि लेफ्ट साइड में पंक्तियां छोटी बड़ी हो रही हैं। तो ये अलाइनमेंट कहलाएगा राइट अलाइनमेंट। अलाइनमेंट चार प्रकार के होते हैं, left alignment, right alignment, centre alignment और जस्टिफाई अलाइनमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये लो चौथा अभी आ गया आपके सामने, सेलेक्टेड लाइन को जस्टिफाई अलाइनमेंट करने की शॉर्टकट की क्या है। तो जस्टिफाई किससे बनेगा? जे से। तो यहाँ हम कंट्रोल के साथ क्या बताएंगे? जे, कंट्रोल के साथ जे। और इसको भी आपको एक चित्र के माध्यम से हम बताते हैं, ये देखिए। अब इस मैटर को आप देखिए, चाहे आप राइट साइड में देखो चाहे आप लेफ्ट साइड में देखो, दोनों ही तरफ पंक्ति क्या आ रही है, सीधी आ रही है बिल्कुल एकदम। तो ये कहलाएगा जस्टिफाई अलाइनमेंट। कौन सा अलाइनमेंट कहलाएगा ये? Justify alignment.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गो टू कमांड की सहायता से, गो टू कमांड की सहायता से, गो टू कमांड की सहायता से डॉक्यूमेंट में खाली स्थान को दिए गए स्थान पर भेजा जा सकता है। तो ध्यान दीजिए, पहली चीज़ तो ये कि गो टू कमांड के लिए हमें शॉर्टकट की दबानी पड़ती है कंट्रोल प्लस जी। कौन सी शॉर्टकट की है? कंट्रोल प्लस जी। और उससे हम कहाँ जा सकते हैं? पेज नंबर, किसी भी पेज पर हम तुरंत जा सकते हैं। और गो टू कमांड कैसी दिखाई देगी? देखिए, ये देखिए, ये आपका गो टू कमांड हाईलाइट हो रहा है और यहाँ आ रहा है एंटर पेज नंबर, यानी इसमें आप जो भी पेज नंबर भरोगे उस पेज पर आप पहुँच जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान एक विषय सूची है जो डॉक्यूमेंट में अपने संबंधित रेफरेंस पेज के साथ उपस्थित होता है। खालिस्तान क्या है? एक विषय सूची। विषय सूची मतलब जिस पेज पर आप काम कर रहे हो उसमें क्या-क्या है उसके बारे में सारी चीज़ें बताना किस में मिलेगा ये आपको। तो यहाँ ऑप्शन है आपके पास इंडेक्स, टेबल, क्लिपबोर्ड और टेबल ऑफ कंटेंट। तो राइट आंसर होगा टेबल ऑफ कंटेंट। और ये आपको कहाँ मिलेगा? देखिए, ये देखिए रेफरेंस, ये हमारा रेफरेंस मेन्यू बार में, और रेफरेंस में हमें क्या मिला? टेबल ऑफ कंटेंट। क्या मिला दोस्तों हमें? टेबल ऑफ कंटेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतिम कमांड के प्रभाव को नष्ट करने के लिए कौन सी कमांड होती है? अंतिम प्रभाव यानी लास्ट जो आपने कार्य किया है उसको आप क्या करना चाह रहे हो? नष्ट करना चाह रहे हो, मतलब उसको आप रिजेक्ट करना चाह रहे हो या उसको चाह रहे हो कि डिलीट करना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए आप कौन सी शॉर्टकट की काम में लेते हो, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहते हैं दोस्तों अनडू। क्या कहा जाता है? अनडू। और उसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस जेड। उसकी शॉर्टकट की क्या होती है? Control plus Z. Next है, किस कमांड की सहायता से पूरे डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट किया जाता है? पूरे डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने का मतलब पूरे पेज को यदि आपको सेलेक्ट करना है तो आप कौन से कमांड का प्रयोग करोगे? Select, select page, select all, select specials. तो यह राइट आंसर होगा सेलेक्ट ऑल। और इसकी शॉर्टकट की होती है control plus A. Control plus A के माध्यम से आप पूरे पेज को क्या कर सकते हो? सेलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कमांड की सहायता से किसी भी टेक्स्ट या ग्राफिक्स को स्थायी रूप से हटाया जा सकता है? डिलीट, डिलीट ऑल, क्लियर या क्लियर ऑल। तो यहाँ राइट आंसर आएगा आपका डिलीट। डिलीट के माध्यम से किसी भी टेक्स्ट यानी शब्दों को या ग्राफिक्स या किसी चित्र को हम हटा सकते हैं। डिलीट ऑल में सारा डेटा हट जाएगा, लेकिन यहाँ प्रॉपर हम किसी टेक्स्ट को या किसी ग्राफिक्स को हटाना चाह रहे हैं तो उसके लिए हम डिलीट शब्द का, डिलीट की का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है, अपने टेक्स्ट को इंडेंट देने के लिए, क्या देने के लिए? इंडेंट। इंडेंट कह सकता हूं दोस्तों मैं, बड़ा स्पेस देने के लिए आप टैब पर पैराग्राफ ग्रुप में डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट, इंडेंट का प्रयोग करते हैं। डिक्रीज और इंक्रीज ये कहाँ मिलेंगे आपको? इंसर्ट में, होम में, पेज लेआउट में या डेटा में। तो ये मिलेंगे दोस्तों हमें किसमें? होम में। किसमें मिलेंगे ये हमें? होम।
होम टैब में। ये देखिए, यहाँ चित्र के माध्यम से मैं आपको बताता हूँ कि जो आपका पेज है, ये देखिए इंडेंटेशन, क्या शब्द आ रहा है, इंडेंटेशन। तो यहाँ आप गौर करिए, थोड़ा बड़ा और कर देता हूँ इसको मैं। ये देखिए यहाँ आपके लेफ्ट राइट ये आपके वो आ रहे हैं इंडेंटेशन की लेफ्ट में कितनी जगह रहनी चाहिए, राइट में कितनी जगह रहनी चाहिए। तो ये इंडेंट जो आपको मिलेंगे वो किस में मिलेंगे, होम में। आप गौर कर लीजिए, यहाँ इस जगह होम जो टैब है वो हाईलाइट हो रही है और उसमें से ये आपके सामने आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? कहने का मतलब फॉन्ट, फॉन्ट क्या होता है, जो शब्दों को लिखने का प्रकार होता है उसे हम फॉन्ट बोलते हैं। उसका डायलॉग बॉक्स यानी मेन्यू बॉक्स खोलने के लिए आप किस कुंजी का प्रयोग करोगे, तो उसके लिए कुंजी है कंट्रोल प्लस डी। और आपको दिखाते हैं हम फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स कैसा होता है इस तरीके से। देखिए कंट्रोल प्लस डी करने पर इस प्रकार का एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुलेगा, जिसमें एक तो आएगा आपका फॉन्ट का नाम, एक आता है फॉन्ट की स्टाइल की बोल्ड होगा, रेगुलर, इटैलिक, और एक आती है फॉन्ट की साइज। तो इसकी शॉर्टकट की होती है control plus D. Control plus D के माध्यम से आप फॉन्ट डायलॉग बॉक्स खोल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉक्यूमेंट बनाने के लिए खालिस्तान विभिन्न प्रकार के विकल्प प्रदान करता है। डॉक्यूमेंट बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के विकल्प का मतलब विभिन्न प्रकार के ऑप्शन किसके द्वारा प्रदान किए जाते हैं? <coughs> Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, Microsoft Word या माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। तो राइट आंसर होगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो ये थी दोस्तों आपकी ms_word की पहली टेस्ट सीरीज। इसी प्रकार नेक्स्ट टेस्ट सीरीज भी आपको मिलती रहेंगी। अगर क्लास आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा क्या कीजिए, शेयर कीजिए। और यदि हम आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।